वज़न घटाने के लिए हम आमतौर पर तरह तरह की जद्दोजहद करते हैं, लेकिन खानपान में बदलाव करना अत्यधिक कारगर माना जाता है। खानपान शरीर को कई तरह से प्रभावित करता है और सही डाइट से तेज़ी से वज़न कम करने में मदद मिल सकती है। सर्दियों में ना एक्सरसाइज करने का मन करता है और ना ही बिस्तर से उठने का, ऐसे में एक्टिविटी लगभग जीरो हो जाती है। आप अपनी डाइट अच्छी रखकर इस दौरान वज़न घटाने की कोशिश कर सकते हैं। यहाँ जिन फलों और सब्जियों के जूस का जिक्र किया जा रहा है वे पौष्टिक भी हैं और शरीर के फैट को बढ़ने से रोकने वाले भी। इन्हें आप सुबह या शाम के समय पी सकते हैं। वज़न कम करने के लिए जूस। पालक का जूस। सेहत को दुरुस्त रखने के लिए तो पालक खाया ही जाता है, लेकिन वज़न कम करने के लिए आप पालक का जूस बनाकर भी पी सकते हैं। पालक का जूस बनाने के लिए इसे काटकर पीस लें। आप इसमें स्वाद के लिए हल्का काला नमक मिला सकते हैं। यह नॉन स्टार्ची होता है, फाइबर से भरपूर होता है और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बेहद कम पाई जाती है। गाजर का जूस। शरीर के लिए गाजर का जूस भी अच्छा है। सर्दियों में बाजार में गाजर की भरमार भी होती है, इसलिए इसे खरीद कर जूस बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। गाजर वज़न घटाने में इसलिए असरदार है क्योंकि इसमें फाइबर की अधिक मात्रा होती है, जिसके सेवन के बाद पेट लंबे समय तक भरा हुआ महसूस करता है और बार बार भूख का एहसास नहीं होता, जिससे फूड इंटेक कम होने में मदद मिलती है। इसके अलावा यह पाचन के लिए भी अच्छा है। चुकंदर का जूस। लाल चुकंदर आयरन, कई एंटीऑक्सीडेंट्स और मिनरल्स से भरपूर होता है। इसमें weight loss फ्रेंडली फाइबर होते हैं जिनमें बेहद कम कैलोरी पाई जाती है। इस चलते इसे पोषक तत्वों का पावरहाउस कहा जाता है। इस चलते चुकंदर का जूस सर्दियों में वज़न घटाने के लिए पीना एक अच्छा ऑप्शन है। सेब का जूस। वज़न घटाने के लिए सेब का जूस भी पिया जा सकता है। 100 ग्राम सेब में 50 कैलोरी पाई जाती है, जो इसे लो कैलोरी फूड बनाती है। दो कप कटे हुए सेब में एक चुटकी दालचीनी का पाउडर और एक कप कटा हुआ चुकंदर डालकर पीस लें। यह जूस सेहत के लिए तो कमाल का साबित होगा ही, साथ ही weight loss को भी बूस्ट करेगा। अगर आपको किसी प्रकार की कोई बीमारी है और इसमें से किसी भी चीज़ से एलर्जी है तो इन नुस्खे को अपनाने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। ऐसी स्थिति में चिकित्सीय परामर्श अनिवार्य है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।